तो भाई पिछले तीन सालों से मैफिस्टो मैफिस्टो चिलाने के बाद फाइनली अब जाकर अगाथा All Along के थर्ड एपिसोड में Marvel फैंस को MCU में फर्स्ट टाइम ओफिशली मैफिस्टो का मेंशन होता हुआ देखने को मिला साथ ही लास्ट एपिसोड में विचेज रोड की जर्नी शुरू करने के बाद थर्ड एपिसोड में अगाथा के कवन के मेंबर्स के ट्राइल्स भी इस जर्नी पर शुरू हो गए तो आईए थर्ड एपिसोड में दिखाए गए इनी सारे पॉइंट्स के बारे में थोड़ा और डीटेल में बात करते हैं Hello guys मेरा नाम है विशेक और आप देख रहें Nerdy Insight And this is the breakdown of third episode of Agatha All Along So let's begin the show अब भई लाश्ट एपिसोड में विचेज रोड को मैजिकली समन करने के बाद Third episode में अगाथा और उसके कवन की जर्नी शुरू होती है जा इन सभी के कनवर्सेशन के दौरान हमें पता चलता है कि इस जर्नी में हर एक विच को अपने अपने क्राफ्ट के ट्राइल्स देने होंगे साथ ही इन सभी की कनवर्सेशन के दौरान ही जब बाकी विचेज अगाथा के साथ आए उस मिस्टीरियस लड़के से उसका नाम पूछती है जो अगेन उसकी वाश डिस्टॉर्ट हो जाती है और उसके मुँपे वही M वाला साइन बन जाता है जिससे कि किसी को भी उसकी आवाज क्लियरली सुनाई नहीं देती जिसके बाद लिलिया कॉल्डरी बताती है कि उस लड़के के उपर किसी ने सिजिल नाम का magical spell किया हुआ है जिससे कि वो चाह कर भी किसी को खुद की identity ना बता सके खेर विचेज रोड पे चलते चलते वो सभी पहुँचते हैं घर पे जिसकी entrance पे मून के अलग-अलग phases की carving की गई है और सबसे top पे हमें देखने को मिलता है full moon जिसका significance हमें यहां तो नहीं पर episode में आगे जाकर पता चलता है अब भई घर के अंदर आते ही इन सभी का look completely change हो जाता है जिसके बाद इन सभी को यहां पे मिलता है एक riddle जो की कुछ इस तरह है खेर अगले ही सीन में यह riddle solve भी हो जाता है जब मिसिस डेविस उस घर में table पे पड़ी हुई wine को point out करती है जिसके बाद वो लड़का और Jennifer wine opener लेने जाते हैं जहां पे Jennifer उस लड़के को अगाथा से alert रहने के लिए कहती है साथी Jennifer उस लड़के को बताती है कि कई सारे लोगों का यह कहना है कि अगाथा ने अपने बच्चे को dark hold के लिए trade किया था साथी वो कहती है कि अगाथा के बच्चे का क्या हुआ किसी को कुछ भी नहीं पता कि वो जिन्दा है या डीमन बन गया है या फिर मैफिस्टो का कोई एजेंट अब भाई सिरीज के फर्ष्ट एपिसोड में ही हमें अगाथा के बेटे निकुलेस स्क्रैज के नाम तीज किया गया था जो कि मार्वल कॉमिक्स में डोर मामू के साथ साथ मैफिस्टो का भी एजेंट रह चुका है खेर इसके बाद उस लड़के को छोड़कर बाकी सभी वाईन को अपनी अपनी गलास में डालते हैं जहां पे सबसे पहले मिसिस डेविस उस वाईन को पीती हैं और उनके वाईन पीते ही एक 30 मिनटस का टाइमर स्टार्ट हो जाता है खेर इसके बाद बाकी सभी भी अपनी अपनी वाइन पी लेते हैं पर अगाथा अपनी वाइन को गमले में डाल देती है लेकिन भाई उसके ऐसा करने पे भी उसे वाइन से चुटकारा नहीं मिलता और उसके ग्लास में वाइन magically reappear हो जाती है खेर इसके बाद जिस किसी ने भी वाइन पी थी उन सभी के face पे swelling आने लगती है and then सभी कोई realize होता है कि अगाथा ने वाइन पी ही नहीं थी अब भाई ये पूरा scene दिखा रहा है कि कहीं न कहीं अगाथा उस लड़के की care तो करती है अब फिर चाहे वो अपने बच्चे की याद में ऐसा कर रही हो या फिर अपने regret में पर उसकी caring कहीं न कहीं काफी evident है अब भाई इसके बाद सभी Jennifer को एक antidote बनाने के लिए कहते हैं क्योंकि वो ही इस कवन में potion witch है सो वो kitchen में पहुँचती है और सभी को necessary ingredients बताती है जिसके बाद सभी पूरे घर में ingredients की तलाश में जुट जाते हैं लेकिन भाई इसी बीच poison का effect बढ़ने लगता है और सभी को अपने अपने past से कुछ important लोग दिखाई देने लगते हैं जहां Mrs. Davis A.K. Mrs. Hart को Wanda Vision series से Wanda को उनके husband को चोग करने का hallucination होता है तो वही Alice को अपनी मा के suicide का साथी Lilia Caldery को एक लड़की की मौद दिखाई देती है जिसके पीछे Lady Death खड़ी हुई है तो वही Jennifer को एक डॉक्टर जैसा कोई बंदा दिखता है जो कि उसे डुबा कर मारना चाहता है लेकिन भाई सबसे interesting hallucination होता है अगाथा का जिसे baby carriage में अपने बच्चे की जगा पे डार्क होल दिखाई देती है जो की indicate कर रहा है कि कही न कहीं उसके बच्चे के regarding जो rumors है उनमें कुछ सच्चाई तो जरूर है और भाई जिस तरह से अगाथा और इस लड़के का bond हमें देखने को मिल रहा है who knows कहीं ये लड़का सिरीज में आगे चल कर अगाथा के बेटे के रूप में हमारे सामने ना आ जाए खैर इसके बाद घर की खिडकियों से खारा पानी अंदर आने लगता है जिसके बाद इन सभी को realize होता है कि ये घर समुद्र के अंदर है और वो जो timer घड़ी में चल रहा है वो इसी पानी का घर के खिडकी और दर्वाजे तोड़कर घर के अंदर आने का है खैर इसके बाद जैसे तैसे जेनिफर एंटिडोट पोशन बना लेती है और सभी विचेज वो पोशन टाइम आउट होने से पहले पी भी लेती है साथ ही मिसस डेविस जो की hallucination के बाद बेहोश हो चुकी थी उन्हें भी कुछ सेकेंट्स रहते ही ये पोशन पिला दिया जाता है जिसके बाद इस घर में पानी भरने लगता है जो की कहीं न कहीं एंट्रेंस पे दिखाए गए फुल मून वाली रात से connected है जब समुद्र में high tides आते हैं खेर जैसे तैसे बच कर ये सभी यहां से भागते हैं और सभी को बाहर आने पे पता चलता है कि मिसस डेविस की डेथ हो चुकी है लेकिन भाई जब वो लड़का सभी को ये बताता है कि शेरन इस डेड तो surprisingly अगाथा ये पूछती है कि हुई शेरन अब भाई अगाथा ने ऐसा क्यूं बोला वेल इसका answer तो हमें नहीं मिलता और episode इसी cliffhanger पे end हो जाता है अब भाई शेरन की death से लेकर इस cliffhanger तक इन सारी mysteries के unfold होने के लिए हमें next episode का इंतजार करना पड़ेगा लेकिन भाई अगर आपको आज के इस episode का breakdown पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और हाँ अगर आपके कुछ suggestions हैं तो please don't forget to comment और जाते जाते प्लीज इस channel को subscribe करना भी न भूलें तो मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए have fun and enjoy the day